हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपका अपने चैनल basic knowledge में। तो कैसे हैं आप लोग और कैसे चल रही है आप लोगों की पढ़ाई? आशा करता हूँ सबसे मस्त है, स्वस्थ है, पढ़ाई बहुत ही जबरदस्त तरह से कर रहे हैं। दोस्तों आज का वीडियो Akanksha 40 के विद्यार्थियों के लिए बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है, जो जो Akanksha 40 का फॉर्म भरे थे और एग्जाम देने वाले यानी कि एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आप सभी का बहुत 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 ज़्यादा कमेंट आया था, मुझे पता है, बट मैं बहुत ज़्यादा बिजी था इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था, क्योंकि अभी 9th का भी एग्जाम चल रहा है, 11th का भी एग्जाम चल रहा था, पर कोई नहीं। आज हम लोग का दोस्तों, दोस्तों इसमें देखने वाले सेट 2 का सभी क्वेश्चंस। और दोस्तों बता दूं आप लोग जो मॉडल पेपर है, पता ही कितना इंपॉर्टेंट है Akanksha 40 एग्जाम के लिए, इससे तो आप लोग पैटर्न का पता चलेगा ही, बहुत सारे क्वेश्चन मैच भी कर सकते हैं। तो एक एक क्वेश्चन को देखना और सभी को शेयर जरूर कर देना ताकि सभी को इसका लाभ मिले। चैनल पर पहली बार है तो Subscribe जरूर कर लेना। चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। और अभी तक मुझसे इंस्टाग्राम में नहीं जुड़े तो Description में उसका भी लिंक दिया है, जल्दी से जाके ज्वाइन हो जाइए। दोस्तों इससे पहले फिजिक्स का सेट 1 अपलोड कर दिया है, आप लोग जाके देख लीजिए, ठीक है। ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि जल्दी से मैं सभी सेट अपलोड कर दूँ। चलिए पहले सवाल से हम लोग शुरू करते हैं। आ, हिंदी इंग्लिश दोनों में पढ़ेंगे हम, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थी हिंदी की मीडियम के हैं, बहुत सारे इंग्लिश मीडियम के भी है। पहला सवाल है, किसी माध्यम का अपवर्तनांक यानी कि इसको हम लोग ईटा पड़ता है कोई, ठीक है, एम द्वारा दिया जाता है, यानी the refractive index of a medium is given by, किसके द्वारा हम लोग इसको, उसका फॉर्मूला क्या होता है, तो आप लोगों को पता होना चाहिए। इसका जो सूत्र होता है speed, speed of light in vacuum by speed of light in medium, यानी कि निर्वात में प्रकाश की चाल बटे किसी माध्यम में प्रकाश की चाल, तो उसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा। तो एक का 2 बिल्कुल सही परम सत्य उत्तर हो जाए। अगला सवाल है हम लोग का, वक्रता त्रिज्या आर तथा गोलीय दर्पण की फोकस दूरी एफ में संबंध क्या है? The relation between radius of curvature R and the focus length, focal length of spherical mirror F is. आप लोग दोस्तों इंग्लिश वाला क्वेश्चन पढ़ लीजिए, जो इंग्लिश वाले विद्यार्थी है, मैं हिंदी में समझा दे रहा हूँ, ठीक है। एफ इक्वल टू क्या होता है दोस्तों, हम लोग पता है, पढ़ाई थे, F equal to R by two होता है, यानी कि रेडियस ऑफ कर्वेचर का आधा होता है, वक्रता त्रिज्या का आधा होता है। तो सबसे सही उत्तर क्या, सबसे क्या 100% सही भाई, मारो फटाक से। आगे देखो 3 नंबर, गोलीय लेंस की वृत्ताकार रूपरेखा का प्रभावी व्यास क्या कहलाता है? The effective diameter of a circular outline of a spherical lens is called. Diameter जो होता है उसको क्या बोलते हैं, ठीक है। गोलीय लेंस की वृत्ताकार रूपरेखा का प्रभावी व्यास को हम लोग द्वारक बोलते हैं, याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन में दोस्तों ये पूछ चुका है प्रीवियस ईयर्स में Akanksha 40 में। नेक्स्ट है कि बोल रहा है कि यदि प्रकाश का आपतित किरण किसी अवतल दर्पण के मुख्य फोकस से गुजरता है जैसा चित्र में दिखाया गया है, तो बताइए परावर्तित किरण कैसा जाएगा। तो आप लोगों को पता होना चाहिए, कोई भी जो ये होता है मुख्य अक्ष, ठीक है, अगर कोई लाइट ऐसे आती है तो ऐसे ही मुड़ जाती है, ठीक है, मतलब अगर ऐसे जा रही है तो ऐसे ऐसे मुड़ जा रही है, मतलब ये तो हम कह सकते हैं कि अगर ऐसे कोई लाइट जा रही है, यहाँ से अगर टकरा रही है ना, तो क्या होगा, इधर मुड़ जाएगा। उसी प्रकार अगर कोई लाइट ऐसे जा रहा है तो इधर मुड़ जा रहा है, फोकस से पास होता है, ठीक है। तो ठीक अगर कोई लाइट ऐसे आएगा, इधर से आएगा तो क्या इधर से पास हो जाएगा, तो हम कह सकते हैं इधर से आ रहा है तो इधर से पास हो जाएगा। मतलब जो इसका मुख्य अक्ष है दोस्तों, जो मुख्य अक्ष है ये वाला, इसके समांतर हो जाएगा, ऐसे करके निकल जाएगा। तो क्या होगा, मुख्य अक्ष के समांतर, यानी कि 4 का ऑप्शन नंबर 3 बिल्कुल सही परम सत्य उत्तर हो जाएगा।
और आगे बढ़ेंगे दोस्त, पांच नंबर देखो, फिर से एक फिगर दिया है, बोल रहा है इसमें उपाक्षीय किरणें कौन है, यानी पैराक्सियल रेज कौन है। तो याद रख लीजिए अच्छे से दोस्तों, पैराक्सियल रेज यानी उपाक्षीय किरणें का अर्थ होता है जो मुख्य अक्ष के सबसे नजदीक में होता है। तो आप लोग देख सकते हो मुख्य अक्ष कौन वाला है, जो बीचों बीच होता है, उसके सबसे नजदीक में कौन है भाई साहब? तो बोलोगे सर ए बी है, दिख नहीं रहा है, हम लोग चश्मा थोड़े बिना चश्मा का बोल देते हैं, तो ए बी इसका आपका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक सही उत्तर, समझ गए। छह नंबर देख लो क्या बोला है, किसी सामान्य नाक की, तो भैया पढ़ा पढ़ा के याद दिलवा दिया एकदम, पच्चीस सेंटीमीटर होता है ना निकट बिंदु, किसी सामान्य आंख के लिए निकट बिंदु की दूरी क्या होती है, पच्चीस सेंटीमीटर। दूर बिंदु कहाँ पर होता है, अनंत पर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन सात नंबर, उत्तल लेंस किसी वस्तु का ह्रासित प्रतिबिंब बना, प्रतिबिंब बनाता है। ह्रासित मतलब डिमिनिश्ड, मतलब छोटा, ठीक है। तो उत्तल लेंस छोटा कब बनाता है? तो दोस्तों जब आप लोगों का बिंब, ठीक है, फोकस और फोकस और पोल के बीच में रहेगा, मतलब उसका दूरी फोकस से भी कम होगा तब ना यहाँ पर रहेगा, इस प्रकार से, इस प्रकार है। तो जब यहाँ पर कोई रहेगा तब, समझे, मतलब फोकस और पोल के बीच में। तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा, जब आपका F is U is less than F, मतलब जो वस्तु की दूरी वो एफ से भी छोटा हो जाए तो आपका वो क्या बनाता है, छोटा बनाता है, बाकी सब जगह बड़ा बनता है, समझ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी गोलीय दर्पण के मुख्य फोकस की संख्या होगी। गोलीय दर्पण के मुख्य फोकस, गोलीय दर्पण की बात करें दोस्तों तो उसमें मुख्य फोकस एक ही होता है, समझ गए। आठ का एक बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नौ नंबर देखिए क्या बोल रहा है, निम्नलिखित विद्युत चुंबकीय तरंगों में से किसकी उच्चतम ऊर्जा होती है, सबसे ज्यादा एनर्जी किसमें होता है? तो याद रखिएगा दोस्तों इसका कि जो विजिबल लाइट वेव्स है, ठीक है, दृश्य प्रकाश तरंगे, उसका सबसे ज्यादा होता है विजिबल लाइट वेव्स। आप लोग कमेंट करके बोलना कि इन चारों में से सबसे कम, सबसे कम चुंबकीय तरंग में सबसे कम ऊर्जा किसकी है, चारों में से कमेंट करके बोलिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूर दृष्टि दोष वाले व्यक्ति को क्या चाहिए? तो दोस्तों दूर दृष्टि दोष वालों को मिठाई चाहिए क्या? अरे नहीं भाई साहब, दूर दृष्टि दोष से आंख खराब है ना, उसको लेंस चाहिए। तो कौन सा लेंस चाहिए? दूर दृष्टि दोष चाहिए तो उसको उत्तल लेंस चाहिए, यानी कि दस का एक सही हो जाएगा। अगर निकट दृष्टि दोष होता तो क्या होता? कमेंट में छाप देना यार, बहुत और पढ़ाई बहुत आसान है, ठीक है। तो इसका उत्तर सही हो जाएगा उत्तल लेंस। अगला सवाल है, सूर्य प्रकाश स्पेक्ट्रम में कितने रंग होते हैं? आप लोग देखे होंगे प्रिज्म, देखे होंगे ना, प्रिज्म से जब कोई एक व्हाइट किरण पास होता है तो वो सात रंगों में विभक्त हो जाती है। मतलब एक सफेद रेखा में कितना किरण होता है? सात ठो किरण होता है, सात कलर का, भिपगियोर, वेनी आहा पिनोला सब पढ़े ही होंगे। तो यहाँ पर सात इसका सही उत्तर हो जाएगा। और आगे बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग, बारह नंबर में न्यूमेरिकल है, बोल रहा है किसी चार ओम प्रतिरोधक यानी कि चार ओम आप लोग का रेजिस्टेंस दिया है, प्रति सेकंड एक सेकंड का समय दे दिया है, एक सौ जूल उष्मा उत्पन्न हो रही है, एक सौ जूल का हीट प्रोड्यूस हो रहा है, तो प्रतिरोधक के आर पार विभवांतर यानी कि वोल्टेज निकलना है। तो बारह नंबर के लिए हम लोग एक फॉर्मूला जानते हैं दोस्तों, जब भी हीट एनर्जी दिया रहता है तो एक फॉर्मूला होता है H equal to आई स्क्वायर, ठीक है, आर टी। इसी को हम लोग तोड़ के लिख सकते हैं वी स्क्वायर बटे आर इंटू टी। कैसे? आप लोग खाली आई की जगह पे वी बटा आर लिख दो, ये वाला फॉर्मूला आ जाएगा, समझ गए? हो गया। अब बस अब पुट कर दो, एच का जगह पे कितना है, एच के जगह पे है 100 जूल, तो 100 लिख दो, इक्वल टू वी स्क्वायर है तो वी स्क्वायर लिखो, बटे आर, आर का वैल्यू कितना है देख लो, 4 ओम दिया तो 4 ओम, और इंटू टी, टाइम कितना 1 सेकंड, 4 इधर गुना हो जाएगा 400 हो जाएगा, यानी वी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा 400 होगा ना मेरे दोस्त। तो वी स्क्वायर बराबर 400, तो बता दो वी बराबर कितना होगा। अरे भाई साहब वर्गमूल निकाल लो ना, का ही दिमाग खराब करते हो, आ जाएगा 20, समझ गए। तो 20 वोल्टेज निकाले 20 वोल्ट हो जाएगा। कौन वाला सही होगा? दिख रहा है ऑप्शन नंबर, बिल्कुल सर साफ साफ दिख रहा है, ऑप्शन नंबर 1 मार दो, 12 का 1 सही हो गया। 13 नंबर देखेंगे हम लोग क्या बोल रहा है, वैद्युत प्रतिरोधकता का ऐसा मात्रक, यानी कि एक फॉर्मूला होता है ना R equal to rho L by A, तो इसी का ऐसा मात्रक पूछा रो का, तो इसका होता है दोस्तों ओम मीटर, याद रखिएगा क्या होता है ओम मीटर, गेट इट, यानी कि 3 नंबर बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 14 नंबर सवाल देखिए क्या बोल रहा है कि जब कोई विद्युत हीटर विद्युत स्रोत से 4 एम्पियर विद्युत धारा लेता है तब उसके टर्मिनलों के बीच का विभवांतर 60 वोल्ट है। मतलब क्या बोल रहा है कि जब धारा 4 ओम है, 4 एम्पियर है, तो विभवांतर यानी कि वोल्टेज कितना हो रहा है 60 वोल्ट। ठीक बोल रहा है कि जब विभवांतर को 180 वोल्ट तक बढ़ा दिया जाए तो धारा कितना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या देखो, जब कोई विद्युत हीटर है तो प्रतिरोध तो सेम रहेगा, प्रतिरोध सेम हो रहेगा कि नहीं रहेगा, तो हम पहले वाला फॉर्मूला लगाते हैं V equal to I R, V equal to क्या होता है I R, यहाँ से हम आर निकालेंगे। V कितना है देख लो 60 वोल्ट है तो लिख दो 60, तो लिख दो तेरे साठ चार और इंटू are काट देना, चार पंद्रह साठ पंद्रह बार में कट जाएगा, यानी कि आर का वैल्यू जो है दोस्तों आर बराबर कितना है 15 ओम आ गया, ठीक है, इतना याद रखना। आर हमारा आया 15 ओम, हमको निकालना है कितना धारा लेगा, हम लोग जानते हैं V इक्वल होता है I R, भी अब कितना बोल रहा है, अब 180 वोल्ट वर्क कर दिया, मतलब भी जब 180 लिख दो इक्वल टू आई हमको निकालना है, और आर कितना हो गया, आर हम लोग का कितना आया था, आर हम लोग का आया था 15, तो 15 यहाँ लिख दो, 15 को 180 बार में काटोगे 180 से तो कितना बार में कट जाएगा, 12 बार में कट जाएगा, यानी धारा जो होगा क्या हो जाएगा 12 एम्पियर, जो कि ऑप्शन नंबर 4 बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और आगे बढ़ेंगे दोस्तों, देखने में लग रहा है ना बड़ा दिक्कत, लेकिन बहुत आसान है। जो भी यहाँ पर प्रतिरोध दिख रहा है सबका एक ओम करके दिया हुआ है, ठीक है, तीन तीन है छः है तो सबका एक ओम करके दिया हुआ है। ये देखो यहाँ पर सभी तो श्रेणी क्रम में है, सभी एक दूसरे के पूंछ पकड़ा के खड़ा है पकड़ के, तो जो इस प्रकार रहता है आप लोग हम पहले ही बताया है टेंथ क्लास जब पढ़ाए थे, इस प्रकार जो रहता है वो श्रेणी क्रम होता है। तो श्रेणी क्रम में जो होता है तो उसका प्रतिरोध सिंपल सा जोड़ हो जाता है, यानी कि एक ओम, एक ओम, दो ओम और एक ओम तीन ओम, तो ऊपर कितना हो गया 3 ओम, नीचे एक ओम, एक ओम, दो ओम और एक ओम तीन ओम, नीचे कितना भी हो गया 3 ओम, मतलब ये वाला इस तरह से हो सकता है। अब क्या हो गया समांतर हो गया, ठीक है, इधर 3 ओम है इधर 3 ओम, बस समांतर क्रम का निकाल दो, एक बटे तीन प्लस एक बटे तीन, तो यहाँ कितना आएगा एलसीएम लेना 3, तो एक प्लस एक हो जाएगा, यानी कि दो बटा तीन हो जाएगा। क्योंकि दो बटा तीन क्या आया, वन बटे आर इक्वल टू दो बटे तीन, वन बटे आर हम लोग निकाले थे तो दो बटा तीन आया, तो आर इक्वल टू क्या हो जाएगा तीन बटा दो हो जाएगा, यानी कि काट कर निकालोगे तो one point five ohm answer हो जाएगा। कोई दिक्कत बिल्कुल होना भी नहीं चाहिए दोस्त। 4 नंबर समाप्त सही।
आगे देखो सोलह नंबर क्या बोल रहा है कि एक इकाई विद्युत आवेश बिंदु ए से दूसरा बिंदु बी की ओर जाती है, इस प्रक्रिया में किया गया कार्य क्या कहलाता है। जब किसी भी इकाई आवेश को एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाया जाता है तो किया गया कार्य को उसके बीच का विभवांतर बोलते हैं। समझ गए हैं, कोई डाउट अब नहीं होना चाहिए। जब भी किसी चार्ज को, कूलम चार्ज को एक जगह से दूसरी जगह आप ले जाते हो तो इस दौरान जो विभवांतर में चेंजेस होता है, इसके हाँ ले जाने क्या बोलता है, इस प्रक्रिया में किया गया जो कार्य होता है वो होता है दोनों के बीच का विभवांतर। तो इसलिए क्या हो जाए, ये ए और बी के बीच का विभवांतर हो जाएगा सोलह नंबर। तो सोलह का सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक आपका रहा ताक रहा है। सत्रह नंबर देखो क्या बोल रहा है कि जूल प्रति कूलम बराबर है, जूल पर कूलम किसके बराबर होता है। तो आप लोग जानते हैं W इक्वल टू होता है वी क्यू, ठीक है, यानी किसी कूलम चार्ज को, V मतलब पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में जितना जितना वोल्ट होता है वही कार्य होता है, जितना कार्य होता है, ठीक है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक जाने में एक कूलम चार्ज को वही कार्य होता है ना। तो क्या हो गया यहाँ पर W equal V Q, तो जूल प्रति कूलम बराबर है। अब देखो W इक्वल टू हम लोग वी क्यू जानते हैं, W का क्या होता है जूल, Q का क्या होता है कूलम्ब, ये किसका होगा वोल्ट के बराबर हो जाएगा, होगा ना, Q इधर आ जाएगा तो बटे क्यू सी हो जाएगा, तो वोल्ट के बराबर हो जाएगा, यानी कि चार नंबर बिल्कुल सही उत्तर है सत्रह नंबर का। अठारह नंबर बोला एक परिपथ में आमीटर और वोल्टमीटर दिया है, तो आपको पता होगा परिपथ में आमीटर हमेशा श्रेणी क्रम में होता है और वोल्टमीटर हमेशा पार्श्व क्रम में होता है या समांतर क्रम में। तो ऑप्शन नंबर चार को सही कर दो, बिल्कुल सही उत्तर है अठारह का चार सही उत्तर हो गया, ठीक है। आमीटर जो होता है श्रेणी क्रम में होता है और वोल्टमीटर समांतर क्रम में जुड़ा रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो चालक तार जिनके पदार्थ लंबाई व्यास समान है, किसी विद्युत परिपथ में पहले श्रेणी क्रम में और फिर समांतर क्रम में बराबर विभवांतर से आर पार संयोजित किए जाते हैं। श्रेणी क्रम तथा समांतर क्रम में संयोजित उत्पन्न, उत्पन्न ऊष्माओं को ज्ञात कीजिए। तो देखिए ऊष्मा निकालना है ना, सबसे पहले क्या है एच वन, मैंने मान लिया दो तार है जिसका प्रतिरोध आर वन और आर टू है, जब श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा टू आर हो जाएगा, क्योंकि आर, आर कितना दो गो आर है तो टू आर हो जाएगा ना जैसे श्रेणी क्रम में जोड़ोगे तो, तब उसमें क्या हो जाएगा आई स्क्वायर आर की जगह पे लिखेंगे टू आर इंटू टी, ठीक, इसका बटा करेंगे एच टू। अब इसको पार्श्वक्रम में जोड़ देंगे, अब जो दो का आर था पार्श्वक्रम में जोड़ेंगे तो पार्श्वक्रम में लिखना one by R plus one by R यानी कि टू बटे आर, और आर इक्वल टू क्या हो जाएगा आर बटे टू हो जाएगा, मतलब आर बाई टू होगा, आई स्क्वायर आर बटे टू इंटू टी। समझ गए, कोई दिक्कत नहीं, समय सेम है, टी टी कट जाएगा, ठीक है, आई स्क्वायर आई स्क्वायर कट जाएगा, अरे भाई साहब रुकना, और ये आर आर कट जाएगा, ये दो जो है यहाँ नीचे ऊपर चल जाएगा, यानी दो से गुना हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्या हो जाएगा चार बटे एक हो जाएगा, यानी कि चार अनुपात एक आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत बिल्कुल नहीं, ऑप्शन नंबर चार को मारो गोली और बढ़ जाओ आगे।
बीस नंबर सवाल हम लोग का है, किसी अज्ञात प्रतिरोधक प्रतिरोध के प्रतिरोधक के सिरों से 20 वोल्ट की बैटरी को संयुक्त करने पर परिपथ में 2.5 मिली एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित होती है। प्रतिरोध का परिपथ प्रतिरोधक का प्रतिरोध है, तो आर निकालना है। हम लोग जानते हैं we equal क्या होता है, हम लोग जानते हैं V equal to I R होता है। चलो इतना ठीक है। वी वोल्टेज कितना है, बारह वोल्ट दिया है। आई कितना दिया है, two point five milli ampere. Two point five milli को मीटर में बदलोगे तो ten to the power three हो जाएगा, सॉरी माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक है। One milli ampere equal to ten to minus one two ten to minus three milli ampere और इंटू are, तो आर लिख दिए बस। अब तो बारह माइनस थ्री है ना, बटा हुआ है, या फिर उधर जाए क्या हो जाएगा, into ten to power three हो जाएगा, बराबर को उधर जाएगा प्लस हो जाएगा, अब बटा ट्वेंटी फाइव, ठीक है, इक्वल टू आर. ये जो होगा माइनस थ्री बटा में आ जाएगा नीचे, पहले नीचे वन बटे दस टू माइनस थ्री होगा और ये ऊपर जाएगा तो टेन टू थ्री हो जाएगा ना, समझ गए। तो यही चीज़ है। तो बस अब काट दो जिसको काटना है, तो ये ऊपर हो जाएगा बारह हज़ार बटे पच्चीस, तो बारह हज़ार बटे पच्चीस काट देना, पच्चीस चार सौ और पच्चीस अट्ठे दो सौ जीरो, यानी कि जो होगा चार सौ अस्सी ओम का होगा प्रतिरोध, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही उत्तर है। समझ गए, कोई दिक्कत नहीं ना। तो दोस्तों इसमें लोग बीस सवाल ही देखें, नेक्स्ट वीडियो आप लोग का और आज रात तक अपलोड हो जाएगा, उसमें नेक्स्ट बीस सवाल देखेंगे, ठीक है। एक वीडियो बनाते ज़्यादा बड़ा हो जाता। अगर वीडियो आप लोग अच्छा लगे तो कमेंट करके जरूर बोलिएगा। नेक्स्ट वीडियो आप लोग जल्द मैं शाम तक अगले एक दो घंटा में जारी कर दूंगा, ठीक है। बस इसको देखिए और सभी लोग सॉल्यूशन कीजिए, शेयर कीजिए और अच्छे से पढ़िए यार, मेहनत करो। Akanksha 40 में सिलेक्शन अगर हो गया तो फिर क्या ही बात। चलो तो love you all, thank you all of you. अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।